नमस्कार दोस्तों, क्लास नाइन्थ महारा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स पार्ट फर्स्ट चाप्ट नूमर वन सेट उसमें प्रेक्टिसेट वन पॉइंट त्री का कोशन नूमर फोर त्री तक हो चुके हैं अब इसका अंसर स्वाल करने से पहले आप सभी को अनुरद है कि चैनल को सब्सक्राइब करें फिर लाइक करें और जो हैं वो शेयर करें और बिल आइकान प्रेस करें जिससे के आने वाली वीडियो आपको उनका नोटिपिकेशन मिल जाए तो देखें एसेट के हमें सबसेट लिखने हैं सबसेट लिख सकते हैं इन में से कुछ इलेमेंट हमें लेना है और सेट फ़र्म करना है तो इन में से एक भी इलेमेंट हम लेख सकते हैं सबोज़ सी सेट है दूसरा त्री write any 3 subset 3 subset लिखने हैं तो D is equal to D में हम लिख सकते हैं 2, 7 या फिर only 2 लिख सकते हैं only 7 लिख सकते हैं 3, 2, 7 लिख सकते हैं कोई भी एक set जिसमें इस set में जितने element है उन में से कुछ D में हो तो 3, 2, 7 तो D के सभी elements 3, 2, 7 A में हैं तो D is the subset of A D A का subset होगा तो ये 3 set जो हैं वो answer आएगा अब answer जो है और भी आ सकते हैं set 1, 3, 2, 1, 3, 7 ऐसे भी हम लिख सकते हैं Question number 5 देखिए Write the subset relation between the sets P is the set of all residents in Pune M is the set of all residents in Madhya Pradesh I is the set of all residents in Indor B is the set of all residents in India and H is the set of all residents in Maharashtra Residence इसका मतलब रहिवाशी जो मराठी में कहा जाता है उनको रहिवाशी तो Pune में जो रहने वाले लोग है that is residents in Pune Pune में रहने वाले लोग Madhya Pradesh में रहने वाले residents in Pune सरी Madhya Pradesh तो P Pune को है Y M सिंबॉल मत्य प्रदेश को है I Indor को है B India को है H महाराष्टा को है तो कौन सा set का subset होगा अब जो Pune है वो महाराष्टा के अंदर रहता है Pune पूरा area जो है वो महाराष्टा के अंदर रहता है तो जितने लोग Pune में रहते हैं वो सभी महाराष्टा में रहते ही है तो इसका मतलब Pune is the sub-set of महाराष्टा तो हम पहले India जो है India में सभी ये जो है वो सभी India के sub-set है तो India में सभी लोग जो है वो है तो Pune, Madhya Pradesh, Indor, महाराष्टा एस अभी इंडिया में है तो इंडिया के यह सभी सपस्ट हो गए इंडिया है B तो B को B के बाकी के सभी जो है उस पसेट है तो हमें बाकी के सिर्फेट लिखना है तो B is the subset of B, India यम is the subset of इंडिया B I is the subset of B, India and H is also the subset of B, B है इंडिया अब उसके बाद हम लेंगे पुने, तो पुने आता है महराष्टा में, तो पुने जो P है वो महराष्टा एच का सबसेट होगा, तो P is the सबसेट of EV. अब महाराष्टा के कौन से कौन से हैं सबसेट महाराष्टा में कौन से कौन से यहां पर जो सिटीज है वा आती है पुने हैं मद्यप्रदेश इंदोर इंडिया कोई भी नहीं आता तो पुने इस सबसेट ऑप महाराष्टा मद्यप्रदेश का जो सबसेट है है इंदोर मद् प्रिदेश का गया अब इंदर इंडिया का भी है तो वह हमने पहले लिखा है तो यह हो गए सबसेट रिलेशन पुने महारेश्टर का आए इंदर मद्यप्रिदेश का जो अबो मतलब उपर दिये गए जो भी सेट है इन सभी में इनुवर्सल सेट कौनसा होगा तो इनुवर्सल सेट आपको सबको पता ही चल गया होगा इंडिया इस दे इनुवर्सल सेट इंडिया में सभी जो है हो बाइक के सिटीज हो या स्टेट्स हो इंक्लूड है तो इंडिया इस दे इनुवर्सल सेट तो हम यहां पर लिख सकते हैं residents of India all the residents of India या फिर हम लेख सकते हैं Set B is the universal set, is the universal set for all the above sets. Question number 6, which set of the numbers could be the universal set for the sets given below? जो set यहां पर दिये गए है नीचे दिये गए है उनके लिए कौन सा set जो है वो universal set हो सकता है तो यह set है set of multiples of 5 set of multiples of 5 इसका मतलब 5 की जो multiples है 5, 10, 15 यह सभी 5 के multiples set of multiples of 7 7 के multiples 7, 14, 21 7 के multiples set of multiples of 12 12, 24, 36 तो इन सभी जो नमबर से है अभी यह भी set है यह भी set है यह भी set है सभी infinite set है तो यह है A, B और C infinite set है इनके लिए कौन से set जो है वो universal set सावित हो सकते है तो natural number का set obviously क्या होगा universal set हो सकता है क्योंकि इस भी natural numbers है whole number का जो set है वो भी इनके लिए या और जो रेशनल नंबर है या इन्टीजर का भी सेट्ट जो है इंटीजर के लिए I और Z सिंबॉल है इन्टीजर, वोल नंबर्स या नेच्रल नंबर्स इन में से कोई भी जो सेट है वो इनके लिए इनुरसल सेट साबित हो सकता है question number 6 में which set of the numbers could be the universal set of the for the sets given below उसी question में second question है P is equal to set of integers which are multiples of 4 and T is equal to set of all even square numbers तो इन दो sets के लिए जो universal sets है भी तो ओस set हमें find करना है P set of integers which are multiples of 4 4 के multiple और यह है set of all even square numbers even square numbers 2 का square 4 फिर 6 का square 36 8 का square 64 जो even number है उनके square even है आते हैं तो इन सभी numbers का set और set of integers which are multiple of 4, 4 के multiple और यह तो अब इसली positive होंगे और यह भी positive होंगे और यह भी positive होंगे square है तो वो natural number का set या whole number का set या फिर integer integer i और z इनका set इनके लिए हम universal set ले सकते हैं question number 7 देखें let all the students of class is is an universal set जो क्लास के सभी student है वो universal set में हैं suppose let set A be the students who secure 50% or more marks in maths 50% या उससे ज़्यादा 50 से अगे 50 और 50 से अगे तो 50 से कम वाले जो हैं वो इसमें नहीं आएंगे then write the complement of the set A अब जो total student है class में तो total student में 50% से ज़्यादा और 50% से कम यह दो group जो हैं वो अलग-अलग बन जाएंगे तो universal set में से हमें 50% से ज़्यादा जो हैं वो minus करना है और जो रह गए हैं वो 50% से कम 50 या 50 से ज़्यादा वो universal से minus तो 50 से कम जो student हैं वो इस set में आएंगे complement में आएंगे A का complement मतलब A में नहीं होना चाहिए U में होना चाहिए तो class के other student तो हमें यहाँ पर इसका answer लिखना है तो क्या है देखिए 50% or more marks in maths then write the complement of set A अब set A जो होगा वो complement उसका complement क्या होगा set of students set of students of class students of class who secure who secure less than 50% marks less than 50% marks कौसा subject है in maths तो maths क्लिखना है तो यह हो गई practice at 7.3 तो इसके आगे हम practice at 7.1.3 हो गई 1.4 हम लेने वाले हैं उससे पहले कुछ basic points है वो उनका हम revision करेंगे फिर उसके बाद 1.4 practice set और जो problem set के questions हैं वो भी हम लेने वाले हैं जिनमें कि थोड़ा सा difference हो पहले कि जो question है उन से अलग थोड़ी से question हो ऐसे question हम problem set से लेने वाले हैं तो चैनल को subscribe करना ना बूले like वीडियो को जरूर करें और अगर कहीं समझ में ना आये या कुछ problem हो कुछ doubt हो तो आप हमें comment कर सकते हैं जिससे के हम आपके पूरी मदद कर सकें तो ठीक है थैंकियो दोस्तों वीडियो देखने के लिए तो subscriber भी जो हैं वो 1000 के पार हो चुके हैं तो अच्छा response मुझे दिख रहा है इसलिए मैं जो हैं वीडियो अपलोड करने वाला हूँ आगे के भी और आप अपने दोस्तों में भी वीडियो जहें हो शेयर करें तो थैंकियो अगें